Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the medicine for vomiting. So, uh, जब आपको nausea, vomiting and motion sickness जैसा फील होता है तो उस वक्त हम जो मेडिसिन यूज़ करते हैं टू ट्रीट दैट कंडीशन, तो उसी के बारे में हम ये लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे कि, कि मेडिकेशंस टू स्टॉप VOMITING, कि जब आपको नोजिया, VOMITING, motion sickness जैसा फील होता है तो उस वक्त कौन से मेडिसिन्स यूज़ करने चाहिए एंड किस तरह से वो कंडीशन को हम ट्रीट कर सकते हैं, तो उसी के बारे में जानते हैं आज के ये वीडियो लेक्चर में। तो टाइटल स्लाइड के अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पेप्टोबिस्मोल करके है, उसके बाद, अ, ये है ऑन्डेनसेट्रॉन का इंजेक्शन, फिर सिनारिजिन की टैबलेट्स, देन प्रोमेथाजिन। वैसे अलग-अलग डोजेस फॉर्म जो है वो हम यूज़ करते हैं कि कुछ टैबलेट फॉर्म में है, कुछ इंजेक्शन, कुछ सस्पेंशन, सिरप वगैरह के फॉर्म में भी है। तो सभी को ये वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करते हैं। So let's start in this lecture. तो be updated with the pharma knowledge. For that subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. PHARMAROCKS का मोबाइल एप्लीकेशन अब अवेलेबल है, तो डाउनलोड करिए app PHARMAROCKS Android application on Google Play as well as Apple iPhone app on App Store. तो समझो कि आप एप्पल आईफोन यूज़र है तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, एंड समझो कि आप एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर से ये आप डाउनलोड कर पाओगे। दोनों लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है कि ऐप ऊपर आप स्टडी मटेरियल एक्सेस कर पाओगे, printed as well as PDF के अंदर आप उसको ऑर्डर कर सकोगे, टेस्ट सीरीज की जो ऑनलाइन सॉल्व कर पाओगे for GPAT, NIPER, DI, pharmacist exam, and you can also access our video lecture on mobile application also. So get this all facilities on the app PHARMAROCKS Android application on Google Play as well as Apple iPhone app on App Store. तो सबसे पहले VOMITING और EMESIS। तो emesis means the action of process of vomiting, कि जब किसी पर्सन को VOMITING, अ, स्टार्ट होता है या फिर उसकी जो प्रोसेस स्टार्ट होती है कि उससे पहले आपको नोजिया जैसा फील होता है, you feel the sick and uncomfortable, और उसके बाद जो है वो पर्सन को होता है VOMITING.
प्लस माइल्ड हेडेक जैसा भी होता है VOMITING से पहले एंड VOMITING के बाद जो है वो कंडीशन काफ़ी क्योर हो जाती है। बट VOMITING को प्रिवेंट करने के लिए प्लस कंटिन्यूसली VOMITING या फिर नोजिया जैसा आपको हो रहा है तो वो कंडीशन को प्रॉपर क्योर करना एज वेल एज उसके ट्रीटमेंट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो उसके जो अलग अलग रीजंस होते हैं VOMITING के कि vomiting can have causes that aren't due to the underlying disease. Example include the hangover. समझो कि आपको hangover था तो उसके कारण VOMITING हो सकती है, pregnancy के अंदर हो सकता है, motion sickness में होती है एंड overeating. प्लस ऐसी अलग अलग ऐसी भी कुछ कंडीशन है, डिसीजेज है कि उसमें भी नोजिया VOMITING जो है उसकी साइड इफ़ेक्ट्स रहती है कुछ मेडिसिन्स की। कि समझो कि आपको कोई कीमोथेरापी या एंटीबायोटिक्स दिए हैं तो उसके कारण भी कई बार कोई पेशेंट को नोजिया एंड VOMITING जैसा होता है। फिर फूड पॉइजनिंग जब किसी को होता है तब भी VOMITING का होता है। pregnancy में नोजिया VOMITING जैसा होता है। जब आपको hangover होता है उस वक्त एंड motion sickness की जब आप ट्रैवलिंग करते हैं तो ऐसे अलग अलग बहुत सारी कंडीशन से कोजेज है, रीजन्स है कि जिसके कारण हमें VOMITING जैसा होता है। तो ये कंडीशन को हम कैसे क्योर कर सकते हैं, how can we prevent the condition of vomiting? So we use the different type of medicines, अलग अलग मेडिसिन्स उसके डोजेस फॉर्म जो हम यूज़ करते हैं तो वो कहे जाते हैं antiemetics. These are the drug use to prevent और सप्रेस द VOMITING. कि फार्माकोलॉजी के अंदर हम उसको कहते हैं ANTIEMETICS की ऐसी मेडिसिन्स कि जो प्रिवेंट करती है और सप्रेस करती है VOMITING की, जो हमारे बॉडी के अंदर जो VOMITING होने के लिए जो सेंटर्स प्रेजेंट हो गए थे कि जो सेंटर्स एक्टिवेट हो तो VOMITING जैसा फील होता है, नोजिया, motion sickness रहता है। तो जब वही सेंटर्स को आप सप्रेस कर देते हैं या फिर प्रिवेंट करवाते हैं तो पेशेंट को काफ़ी रिलीफ रहता है। तो antiemetics are the drugs used to prevent और suppress the vomiting. An antiemetic is a drug that is effective against vomiting and nausea. तो सबसे पहले आपके पास ये बेसिक नॉलेज इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि जब किसी को VOMITING एंड नोजिया जैसा हो रहा है तो कौन सी मेडिसिन आप उसको दे, तो वो कहे जाते हैं antiemetics. They call a antiemetics. हम उनको ANTIEMETICS के नाम से ज़्यादा जानते हैं। Antiemetics are typically used to treat motion sickness.
ANTIEMETICS को हम यूजुअली यूज़ करते हैं motion sickness के लिए कि जब आप कोई ट्रैवलिंग कर रहे हैं, मोशन में है आपका बॉडी, तो काफ़ी सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होता है कि जब वो ट्रैवलिंग करते हैं, मोशन में होते हैं किसी भी तरह से, तो उनको अनकंफर्टेबल फील होता है, नोजिया हो जैसा होता है, VOMITING होती है। तो ऐसी हम मेडिसिन उसको दे सकते हैं टू ट्रीट दिस कंडीशन। उसके अलावा the side effects of opioid analgesic, कि समझो कि आपको, आपने किसी को ओपियोइड एनाल्जेसिक दिए हैं तो उसके कारण भी पेशेंट को नोजिया VOMITING हो सकता है, as well as general anaesthetics के कारण, कीमोथेरापी डायरेक्टेड अगेंस्ट कैंसर के, समझो कि किसी को कैंसर है और उसमें कीमोथेरापी चल रही है तो उस वक्त भी उसको नोजिया VOMITING जैसा होगा। तो ये जान लिया हमने रीजंस कि कौन से कौन से रीजंस से कारण नोजिया एंड VOMITING हो सकती है। तो सबसे एक पॉपुलर ओवर द काउंटर जो मेडिसिन्स है वो है पेप्टोबिस्मॉल। पेप्टोबिस्मॉल, पेप्टोबिस्मॉल यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सस्पेंशन फॉर्म में है कि जिसके अंदर मेन ड्रग होती है बिस्मथ सब सैलिसाइलेट। बिस्मथ सब सैलिसाइलेट होता है उसके अंदर कि over the counter medication to stop vomiting such as Pepto Bismol and Kaopectate contain bismuth subsalicylate. They may help protect the stomach lining and reduce the vomiting caused by food poisoning. अब पेप्टोबिस्मॉल कब ज़्यादा इफेक्टिव है? व्हेन दिस इज इफेक्टिव, कि जब किसी को होता है ये फूड पॉइजनिंग, कि जब अलग-अलग कंडीशंस की लाइक फूड पॉइजनिंग हुआ है, overeating हुआ है किसी का, कि एक्सेसिव खाना खा लिया है और उसके कारण स्टमक अपसेट है आपका काफ़ी, तो उस वक्त पेप्टोबिस्मॉल देने से जो स्टमक की जो इनर लाइनिंग्स होती है, स्टमक की जो लाइनिंग होती है वो प्रॉपर जो है वो नॉर्मल हो जाती है, जिसके कारण VOMITING जो है वो रिड्यूस हो जाती है। तो ये काफ़ी पॉपुलर है ओवर द काउंटर कि जिसको हम कहते हैं ओटीसी, पेप्टोबिस्मॉल। तो पेप्टोबिस्मॉल जो है वो काफ़ी अलग-अलग डोजेस फॉर्म के अंदर अवेलेबल है, उसकी, अ, टैबलेट भी अवेलेबल होती है पेप्टोबिस्मॉल की, प्लस टैबलेट में भी उसकी चीवेबल टैबलेट, चीवेबल टैबलेट्स भी उसकी होती है। देन, अ, उसको आप सस्पेंशन फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं।
तो ये है उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म की पेप्टोबिस्मॉल काफ़ी पॉपुलर है। यहाँ पे लिखा है कि देखो heart burn, indigestion, nausea, upset stomach, diarrhoea सभी के अंदर उसको यूज़ किया जाता है। फाइव सिम्टम्स डाइजेस्टिव रिलीफ। तो जब आपका मेनली ये पेप्टोबिस्मॉल कब यूज़ करते हैं कि जब फूड पॉइजनिंग या फिर overeating जैसा कंडीशन के कारण आपको VOMITING हुई है बहुत सारी, तो उस वक्त ये पेप्टोबिस्मॉल देने से पेशेंट जो है वो स्टेबल हो जाता है एंड उसकी जो VOMITING है वो काफ़ी रिड्यूस होकर धीरे धीरे वो कंप्लीट स्टेबल हो जाता है, बिकॉज उसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो प्रॉपर स्टेबल होना ज़रूरी है। बिकॉज जो VOMITING होती है वो भी मेनली हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक की जो हम गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक कहते हैं, हमारा पाचन तंत्र, उसके रिलेटेड ये डिसीज़ है। तो जब हमारा डाइजेशन अच्छा हो जाएगा, हमारा पाचन अच्छा हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली VOMITING भी रिड्यूस हो जाएगी। तो ये है ज़रूरी पेप्टोबिस्मॉल। उसके बाद ये काफ़ी पॉपुलर है एवोमाइन। एवोमाइन आप में से बहुत सारे ने यूज़ की होगी अगर आपको ये नोजिया VOMITING का प्रॉब्लम था, और स्पेशली कि जब आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे दिखाया है एरोप्लेन भी दिखाया है यहाँ पे, ऑल्सो द शिप जहाज दिखाया है एंड here the car. इसके अलावा जब आप कोई बस के अंदर ट्रैवल करते हैं, कोई ट्रेन में ट्रैवल करता है, कार है, तो जब आपकी बॉडी यूजुअली होती है in motion, when you are in a motion, तो Avomine is use to prevent और ट्रीट motion sickness. ये पॉइंट पे खास हमें अंडरलाइन करनी है। It is use to prevent और treat nausea, feeling sick and vomiting. कि नोजिया एक ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर फीलिंग सिक, आप जैसे बीमार हो ऐसा कम आप फील करते हैं, एज वेल एज आपको वॉमिटिंग्स होती है and associate with other cause including other medicines, कि कुछ और मेडिसिन्स के कारण भी समझो कि आपको ऐसा हो रहा है तो उस वक्त भी ये काफ़ी इफेक्टिव है। तो उसके अंदर जो मेडिसिन अवेलेबल है तो वो है प्रोमेथाजिन। एवोमाइन उसका ट्रेडमार्क है, ब्रांड नेम है, बट उसके अंदर मेन जो फार्माकोलॉजिकल ड्रग हम कहें तो वो है प्रोमेथाजिन टियोक्लेट। तो ये जो प्रोमेथाजिन है यूज होता है for the prevention and relief of travel sickness, general nausea and vertigo. कि वर्टिगो मतलब कि समझो कि आपको और चक्कर आते हैं और जब किसी को VOMITING नोजिया जैसा होता है तब चक्कर भी आता है और स्पेशल जब आप ट्रैवल करते हैं कि समझो कि कोई एरोप्लेन विमान के अंदर बैठता है तो भी ऐसा होता है, शिप के अंदर होता है, कार, बस, ट्रेन, किसी भी व्हीकल में इन शॉर्ट आप जब भी ट्रैवलिंग करते हैं तो तुरंत ऐसी कंडीशन बहुत सारे लोगों को होती है और इस वक्त promethazine is very very effective, ये बहुत ही इफेक्टिव रहता है और ये भी ओवर द काउंटर ओटीसी, ओटीसी आपको मिल जाती है ओवर द काउंटर प्रोमेथाजिन। कि समझो कि आपको ओवामाइन में नहीं मिलता तो प्रोमेथाजिन के भी बहुत सारे अलग अलग ब्रांड्स हैं, बट उसके अंदर मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल जो इंग्रेडिएंट कहते हैं एपीआई, वो रहना चाहिए ये प्रोमेथाजिन। नेक्स्ट है डोमपेरिडोन। डोमपेरिडोन भी काफ़ी इफेक्टिव है। डोमपेरिडोन जो है is an anti sickness medicine use for stop vomiting. कि डोमपेरिडोन की जो टैबलेट्स है कि यहाँ पे हम देख सकते हैं डोमपेरिडोन टैबलेट्स, तो ये टैबलेट का जो स्ट्रेंथ है टेन एम जी रहता है, वो टेन एम जी की टैबलेट रहती है डोमपेरिडोन की। ये जो ब्लिस्टर है उसके अंदर टेन टैबलेट्स रहती है। तो स्टॉप द VOMITING ये एक टाइप का मेडिकेशन है anti sickness. Anti sickness medicine की जो नोजिया, VOMITING, motion sickness सभी के अंदर जो है वो काफ़ी इफेक्टिव है। It helps you to stop feeling और बीइंग सिक, कि जब आप सिक फील करते हैं, काफ़ी सिक या फिर जैसे आपको बीमार जैसा हो रहा हो, नोजिया, VOMITING ऐसा हो रहा है, तो उस वक्त ये काफ़ी आपको प्रिवेंट करती है। It can also be use to treat stomach pain if you are having end of life care, palliative care. कि स्टमक में आपका थोड़ा डिस्टर्बेंस जैसा हो रहा है, आपको स्टमक में पेन जैसा भी हो रहा है, तो उस वक्त भी डोमपेरिडोन यूज़ होती है। बट यूजुअली जो डोमपेरिडोन प्रिस्क्राइब की जाती है with combination of other medicine, समझो कि किसी को फीवर है, वायरल इन्फेक्शन जैसा है और फ्लू जैसी कंडीशन है, तो उस वक्त समझो कि उसको पैरासीटामोल भी दिया है, प्लस उसको दिया है कोई एंटीबायोटिक दिया है, सीपीएम या फिर सेट्रिजिन उसको दी हुई है, और साथ में कई बार उसको डोमपेरिडोन पे दी जाती है कॉम्बिनेशन के अंदर, कि समझो कि ये सब मेडिसिन के कारण समझो कि उसको नोजिया, VOMITING या फिर फ्लू के अंदर भी समझो कि उसको ऐसा फील होता है तो डोमपेरिडोन के कारण वो भी प्रिवेंट रहेगा और पेशेंट जल्दी से ट्रीट हो जाता है। तो ये था डोमपेरिडोन। उसके बाद जो ANTIEMETICS का हम फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के तौर पे देखें तो कौन से अलग अलग और जो पॉपुलर मेडिसिन है कि यो यूज़ की जाती है to treat the condition of a nausea vomiting, तो एंटीकोलिनर्जिक्स भी यूज़ होते हैं कि जैसे कि हायोस्काइन कि जिसको हम कहते हैं स्कोपोलामाइन, उसके बाद dicyclomine hydrochloride and paracetamol tablet कि जो abdominal pain as well as उसके कारण होने वाला motion sickness, nausea vomiting सभी के अंदर वो इफेक्टिव रहता है। एज वेल एज डाइक्लो डाइसाइक्लोमिन का इंजेक्शन भी अवेलेबल है, स्कोपोलामाइन हाइड्रोक्लोराइड का ऑप्थाल्मिक सॉल्यूशन भी अवेलेबल होता है। तो ये था एंटीकोलिनर्जिक्स। उसके बाद H one anti histamines, histamines class की के प्रोमेथाजिन जो मैंने अभी आपको समझाया कि एवोमाइन, तो ये एक और उसका प्रेमिन करके है, बट उसमें भी आप देखो मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट की जो हम कह सकते हैं ड्रग, तो ड्रग या मेडिसिन तो प्रोमेथाजिन है, जस्ट ब्रांड नेम चेंज होता है, तो उसका भी इफेक्टिव सेम रहता है। उसके अलावा डाइफिनहाइड्रामाइन वो भी काफ़ी पॉपुलर है, डाइमेन हाइड्रा हाइड्रीनेट वो भी फेमस है, डॉक्सिलामाइन, मैक्लोजिन एंड सिन्नारिजिन। सिन्नारिजिन की जो सिनारवेट 75 टैबलेट्स है वो भी काफ़ी इफेक्टिव है कि जो ये कही जाती है antihistamines, histamine H one receptor antagonist, histamine H one receptor antagonist की जो एच वन रिसेप्टर्स होते हैं उनको जो है वो ब्लॉक करते हैं एच वन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट, इसके कारण उनको कहा जाता है एंटीहिस्टामाइंस एच वन। तो ये काफ़ी पॉपुलर है प्रोमेथाजिन की जो एवोमाइन भी है उसका ब्रांड नेम एंड सिन्नारिजिन, ये दोनों काफ़ी प्रिस्क्राइब की जाती है कि जब किसी को नोजिया vomiting होता है। उसके अलावा न्यूरोलेप्टिक्स के अंदर हम देखें तो ट्राइफ्लू प्रोमेजिन और प्रोक्लोर पैराजिन, जो तो प्रोक्लोर है वो motion sickness में भी दी जाती है कि motion sickness जैसा होता है, वर्टिगो जैसी आपकी कंडीशन होती है, प्लस vomiting.
सभी के अंदर ये प्रोक्लोर काफ़ी फेमस है। प्रोक्लोर पैराजिन उसका ये पूरा केमिकल नेम है, बट प्रोक्लोर के नाम से भी वो काफ़ी फेमस है और यूज़ होती है to treat motion sickness, vertigo and vomiting. Then haloperidol is also the very famous drug to treat the nausea and vomiting. आगे सीखते हैं नेक्स्ट, वो है प्रोकाइनेटिक्स। प्रोकाइनेटिक्स के अंदर मेटोक्लोप्रामाइड, उसके बाद डोमपेरिडोन की जो मैंने आगे आपको ऑलरेडी सिखाया कि डोमपेरिडोन काफ़ी इफेक्टिव है, बहुत सारे प्रैक्टिशनर उसको प्रिस्क्राइब करते हैं टू ट्रीट VOMITING. सिसाप्राइड है, मोसोप्राइड है एंड इटोप्राइड। तो ये दो मेटोक्लोप्रामाइड इंजेक्शन भी दिए जाते हैं कि समझिए कि पेशेंट अनकॉन्शियस है तो उस वक्त इसके इंजेक्शन्स दिए जाते हैं। डोमपेरिडोन के टैबलेट डोजेस फॉर्म काफ़ी इफेक्टिव है, काफ़ी पॉपुलर भी है। तो ये है ANTIEMETICS. इसके अलावा मेटोक्लोप्रामाइड टैबलेट डोजेस फॉर्म, उसका भी स्ट्रेंथ है टेन एम जी टैबलेट्स और वो आर एक्स रहेगा प्रिस्क्रिप्शन ड्रग। तो प्रोकाइनेटिक्स सब प्रिस्क्रिप्शन रहते हैं, प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही फिजिशियन एंड जो मेडिकल प्रैक्टिशनर है उनके प्रिस्क्रिप्शन से ही वो आप परचेस कर सकते हैं। तो they are R X only. Next है वो है five H T three antagonist, जिसके अंदर है ऑन्डेनसेट्रॉन। ऑन्डेनसेट्रॉन की जब आपको ड्रिप चढ़ाई जाती है, बॉटल लगाया जाता है, उस वक्त ऑन्डेनसेट्रॉन आपने कई बार देखे होंगे कि ऑन्डेनसेट्रॉन का वायल भी रहता है या फिर इंजेक्शन भी डाला जाता है कि उस वक्त पेशेंट को नोजिया VOMITING जैसा ना हो उसके लिए। तो ऑन्डेनसेट्रॉन के अलावा उसी का दूसरा रिलेटेड ड्रग ग्रेनिसेट्रॉन भी यूज़ होते हैं, दोनों injection for IV use only आप देख सकते हैं थ्री एम जी पर एम एल और ये है four M G पर two M L and two M G पर एम एल यहाँ पे है, this is two M G per M L and granisetron three M G per M L रहता है। ऑन्डेनसेट्रॉन की ओरली डिसइंटीग्रेशन टैबलेट भी आती है कि जो फास्ट डिजोल्विंग टैबलेट हम कहते हैं कई बार कि आपके ओरल कैविटी के अंदर ही वो डिजोल्व हो जाती है, ओरली डिसइंटीग्रेटिंग, कि जब आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं और नोजिया VOMITING हो रहा है तो आप ये ले सकते हैं कि जिसके अंदर आपको पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, जस्ट आप जैसे सबलिंगुअल टैबलेट लेते हैं ऐसे ओरली डिसइंटीग्रेटिंग टैबलेट की जो सन फार्मा की प्रोडक्ट है काफ़ी फेमस है वो भी, तो वो भी यूज़ होती है to treat the condition of nausea vomiting. फिर पेलोनोसेट्रॉन, and ramosetron. तो ये सेट्रॉन्स काफ़ी पॉपुलर है एज अ ANTIEMETICS की नोजिया VOMITING को स्टॉप करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए हम यूज़ करते हैं। फिर N K one neurokinin one receptor antagonist की, जिसके अंदर है एप्रीप्रिटेंट एंड फोसाप्रिटेंट। एप्रीप्रिटेंट कैप्सूल रहती है 40 एम जी की, आर एक्स ओनली प्रिस्क्रिप्शन है, प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन रहती है। एंड सेकंड है फोसाप्रिटेंट इंजेक्शन रहता है 150 एम जी पर वायल। तो ये थे N K one receptor antagonist. उसके अलावा जो एडजुवेंट ANTIEMETICS हम कहते हैं कि बेंजोडाइजेपिन्स कई बार प्रिस्क्राइब की जाते हैं, और ड्रोनाबिनॉल है, नेबिलॉन है एक्सेट्रा की यहाँ पे आप देख सकते हैं अल्प्राजोलम है, क्लोनाजेपाम, क्लोरडाइजेपाम, लोराजेपाम, टीमाजेपाम। तो many of the most commonly prescribed benzos are those which are most leading and abuse की अब्यूजिंग मेडिसिन्स भी है ये, इसलिए बहुत कम प्रिस्क्राइब की जाती है। कई बार एक्सेसिव अमाउंट में लेने से वो पेशेंट उसके हैबिचुअल हो सकते हैं। तो जब तक आगे की हमने मेडिसिन्स देखी उससे आपका नोजिया VOMITING क्योर हो जाता हो तो ये लेने की ज़रूरत नहीं रहती। बट जब आप क्लासिफिकेशन सीखते हैं ANTIEMETICS का तो ये मेडिसिन्स भी याद रखना ज़रूरी है। बट जब समझो कि आपको किसी पेशेंट की ट्रीटमेंट करनी है तो उस वक्त आगे की मेडिसिन से वो कम्प्लीटली क्योर हो ही जाते हैं, तो ये बहुत कम केसेस के अंदर हम उसको प्रिस्क्राइब कर देते। तो ये थे वॉमिटिंग्स के लिए मेडिसिन की जो हम प्रिवेंट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो message to join our WhatsApp groups, send your name, city name and WhatsApp on nine four two six one eight zero eight three six PHARMAROCKS WhatsApp groups. Channel को सब्सक्राइब करिए and also press on bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन जरूर से यूज़ करिए कि जहाँ पे आपको study material, test series, video lecture वगैरह मिल जाएंगे। तो एप्लीकेशन आप एंड्रॉयड यूज़र है तो भी यूज़ कर पाओगे एंड एप्पल आईफोन यूज़र है तो भी आप यूज़ कर पाओगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है and you can also access our best ever contents on the mobile application also and learn online and get the online courses and get up to 90% off on the various courses. So start learning on the PHARMAROCKS, get it on Google Play and download on the App Store. Get the links in description box.